नमस्कार दोस्तों, welcome Anil classes पर आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, राम राम, खमा गणी। चलिए, वीडियो भर्ती परीक्षा जो 27 और 28 दिसंबर को दो दो यानी कुल चार पारी में आयोजित की गई थी, चार पेपर हुए थे, उसकी कट ऑफ है बहुत ही अच्छे से मैं आपको समझाऊँगा कि कितनी रहने वाली है। और ये प्री एग्जाम है, इसके अंदर आपको 15 गुणा यानी लगभग अभी 4000 पद है तो इसके अनुमान से 60,000 और पद बढ़ाने की संभावना है तो उसके हिसाब से 70 से 75,000 तक कैंडिडेट्स पास करने की संभावना है। तो उसके हिसाब से कट ऑफ कितनी रहेगी और आपके कितने नंबर आ रहे हैं तो आपको मेन की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, इसके बारे में अपन बात करने वाले हैं। तो यदि Anil classes पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना न भूलें और साथ ही साथ लाइक और शेयर भी कर दें, जिससे आपके साथी भी इस चैनल के माध्यम से ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट से जुड़े रहें। चलिए बात करते हैं महिला फीमेल उम्मीदवारों के लिए ये जो वीडियो की प्री की कट ऑफ है वो हो जनरल ओबीसी और एमबीसी की 45 से 50 तक जाने वाली है। यानी यदि 50 प्लस आपके नंबर आ रहे हैं, महिलाओं के 50 से क्रॉस आ रहे हैं, 50 प्लस आ रहे हैं, ओबीसी जनरल और एमबीसी की कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, हंड्रेड परसेंटेज आपका प्री में पास हो जाएगा। आप मेन की तैयारी आज से ही शुरू कर दें। मेन एग्जाम है वो लगभग दो से ढाई महीने बाद आयोजित होगा। इसके अलावा यदि आपके 45 प्लस आ रहे हैं तो भी आप तैयारी स्टार्ट रखें, क्योंकि ये मेरिट 45 तक भी रह सकती है। इसके अलावा एससी कैटेगरी की बात करें तो महिलाओं की ये मेरिट 37 से 42 यानी 37 से 42 के बीच में रहेगी। जिनके 42 प्लस नंबर आ रहे हैं वो तो बिल्कुल 100 परसेंटेज तैयारी स्टार्ट कर दें, उनका नंबर तो पक्का आना ही आना है। और इसके अलावा यदि 37 प्लस भी नंबर कर रही हैं एससी कैटेगरी की महिलाएँ तो उनको भी तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। इसके अलावा एसटी की बात करें तो ये सैंतीस से बयालीस यानी एससी और एसटी की मेरिट लगभग सेम ही रहने वाली है, लेकिन 37 तक एसटी की मेरिट है वो 100 परसेंटेज रहेगी। यानी 35 भी यदि किसी के हैं एसटी महिला तो उनको भी तैयारी बिल्कुल जारी रखनी चाहिए, हो सकता है उनका भी सिलेक्शन हो जाए। अब आइए अपन बात करते हैं कि ये मेल यानी पुरुषों, पुरुष उम्मीदवारों के लिए कितनी रहने वाली हैं। जनरल ओबीसी और एमबीसी के वह सभी पुरुष जिनके 55 प्लस आ रहे हैं उनको तो 100 और 1 परसेंटेज तैयारी अभी से स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि 55 से ये मेरिट ऊपर किसी भी हालात में नहीं जाएगी। इसके अलावा यदि किसी के 50 नंबर्स आ रहे हैं तो वो भी बिल्कुल इस रेस में बने हुए हैं कि वो भी पास हो सकते हैं। इसलिए 50 प्लस वाले सभी जनरल ओबीसी और एमबीसी के मेल वर्ग के जो अभ्यर्थी हैं उनको बिल्कुल मेन एग्जाम की तैयारी अभी से स्टार्ट कर देनी चाहिए।
एससी की बात करें तो ये 45 से 50 तक जाने वाली है, यानी 50 प्लस यदि कोई पुरुष अभ्यर्थी हैं उसका 100 परसेंटेज हो जाएगा प्री क्लियर। इसके अलावा 45 वाले का भी हो सकता है, तो वो भी अपनी तैयारी स्टार्ट रखें। इसके अलावा एसटी पुरुषों की बात करें तो ये 40 से 45 के बीच में रहने वाली है, यानी आप यदि 40 क्रॉस कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल मेन एग्जाम की तैयारी में अपना दमखम झोंक देना चाहिए, क्योंकि आप 100 और 1 परसेंटेज इस एग्जाम प्री एग्जाम को क्लियर करने वाले हैं। यदि नॉर्मल नॉर्मलाइजेशन हो भी जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, एक आध नंबर इधर उधर ही होने वाला है, इससे ज़्यादा बड़ा फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो आप सभी जो इस कैटेगरी के अंदर कैटेगरी वार यदि इस मार्क्स के अंदर आ रहे हैं तो आपको 100 और 1 परसेंटेज मेन एग्जाम की तैयारी अभी से स्टार्ट कर देनी चाहिए, जिससे आपका भविष्य उज्जवल हो सके। सभी को बेस्ट ऑफ लक, मिलते रहेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।